हेलो स्टॉकियन, मैं हूं Mohit Pathak, founder Stockia, and thank you for watching this video. देखिए, ज़्यादातर लोगों का सवाल आता है कि sir ji big trade plus या फिर बिग ट्रेड और नॉर्मल ब्रैकेट जो ऑर्डर हम लगाते हैं उसमें दोनों में डिफरेंस क्या है, तो मैं वो आपको समझाने वाला हूं। अगर आपको अच्छा लगे तो आप जो है कि वीडियो को जरूर लाइक करिएगा। अगर कोई कंफ्यूजन हो जाए तो आप इस नंबर पर कॉल करके अपना आंसर ले सकते हैं। और आपको मैं एक इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा, मैं Sharekhan Ltd का सब ब्रोकर हूँ, Business Partner हूँ। तो आप अगर Sharekhan रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम फेस कर रहे हो या फिर आपको कोई भी सपोर्ट नहीं मिल रहा है तो आप मुझे इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, आपको सपोर्ट किया जाएगा और आपकी गाइड, आपको गाइड किया जाएगा। और आप अगर मुझसे सीखना चाहते हो तो आप बेसिकली मेरे हर महीने नई बैचेस चलते रहते हैं, आप मेरे कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हो। पूरी डिटेल मैंने यहाँ पे दे रखी है। ये कोर्स स्टॉक मार्केट के लिए होगा, टेक्निकल एनालिसिस के लिए होगा, फंडामेंटल एनालिसिस के लिए होगा, ट्रेड टाइगर के लिए नहीं होगा, तो जरा इसको याद रखिए। ट्रेड टाइगर के लिए मैंने सभी वीडियोस बना रखे हैं। आप ट्रेड टाइगर या फिर मोबाइल एप्लीकेशन उसके बारे में अगर आपको चाहिए तो आप मेरे चैनल पे प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाएंगे, नीचे आप अगर जाएंगे तो ट्रेड टाइगर और यहाँ पे आपको देखिए ट्रेड टाइगर और ट्रेड टाइगर के बाद आपका मोबाइल एप्लीकेशन, इन सब के बारे में पूरा वीडियो मैंने बना रखा है। वो जो कोर्स है उसमें मैं आपको सिखाता हूँ कि कैसे हम एनालिसिस करते हैं, टेक्निकल, फंडामेंटल और ये सब, ये सब आप याद रखिएगा। ओके, तो पूरा डिटेल मैंने इस वीडियो में दे रखा है, तो आप अगर ये वीडियो देखेंगे तो वहाँ पे पूरा डिटेल मैंने दे रखा है, तो आप इसको ज्वाइन जरूर करिएगा अगर सही लगे।
हेलो स्टॉकियन, मैं हूँ।
और अगर कोई कन्फ्यूजन हो तो इस नंबर पे कॉल करके अपना क्वेरी पूछ सकते हैं। चलिए चलते हैं अपने Sharekhan के मोबाइल एप्लीकेशन पे। सबसे पहला पॉइंट कि भैया big trade plus और बिग ट्रेड में डिफरेंस क्या है। तो अभी के लिए फ़िलहाल कोई डिफरेंस नहीं है समझो, लेकिन बिग ट्रेड प्लस और नॉर्मल जो bracket order हम लगाते हैं उन दोनों में डिफरेंस क्या है। ओके, हम bracket order में भी स्टॉप लॉस टारगेट एक साथ लगा सकते हैं और बिग ट्रेड प्लस में भी स्टॉप लॉस टारगेट एक साथ लगा सकते हैं। तो देख, मैं दिखाता हूँ कैसे। जैसे लेट से मैं गया, आ, आ, लेट से मैं एक जा रहा हूँ ए सी सी, ए सी सी पे क्लिक करूँगा और मैं बाई पर क्लिक करूँगा। तो पहले तो टी ओ टी पी ले लो, ख़त्म होने दो इसको, बहत्तर बयासी तेईस। ओके, तो मैं यहाँ पे आ गया। अब देखो मैं बाई बिग ट्रेड प्लस कर दूंगा। ओके, तो बाई बिग ट्रेड प्लस मैंने अगर कर दिया तो सिंपली यहाँ पे देखो ब्रैकेट बाई डिफ़ॉल्ट आ जाएगा और यहाँ पे एंट्री पॉइंट, यहाँ पे प्रॉफिट और यहाँ पे मेरा स्टॉप लॉस लग जाएगा। ओके, लेकिन अगर मैं इसी स्क्रिप्ट को ए सी सी पर क्लिक करके बाई पर क्लिक करके मैं सिर्फ बाई कर रहा हूँ और ब्रैकेट सेलेक्ट कर दे रहा हूँ, तो भी देखो मेरा स्टॉप लॉस और टारगेट दोनों आ गया, एंट्री भी आ गया। तो स्टॉप लॉस टारगेट, तो यस पॉइंट इसका ये, दोनों में डिफरेंस देखो। पहली बात तो सिमिलरिटी समझो। सिमिलरिटी ये है कि चाहे बाई करो चाहे बिग ट्रेड प्लस करो, बाई बिग ट्रेड प्लस करो, दोनों ही आपके जाएंगे bracket order में। bracket order का मतलब होता है आपका एंट्री, आपका टारगेट और आपका स्टॉप लॉस दोनों एक साथ लग जाएगा। दोनों में से जो भी हिट होगा वो आपका वहाँ पे पोजीशन क्लोज हो जाएगा। तो पहली बात तो सिमिलरिटी समझो। सिमिलरिटी ये है कि दोनों ही स्टॉप लॉस टारगेट एक साथ लगाने की फैसिलिटी देते हैं और दोनों के दोनों ही ऑर्डर ब्रैकेट में जाएंगे। डिफरेंस क्या है? तो डिफरेंस यह है कि जब आप बाई करोगे तो इस बाई में आपको लिमिट नहीं मिलेगी, यानी आपको जितनी इसकी मार्जिन होगी उतना देना पड़ेगा। लेकिन जब आप बाई बिग ट्रेड प्लस कर दे रहे हो तो बाई बिग ट्रेड प्लस में आपको लिमिट मिलती है, यानी कि आपके पास अगर दस हज़ार का स्टॉक है तो आप बीस हज़ार तीस हज़ार का बाई कर सकते हो, ये बात याद रखिए। तो पहली बात तो आपको लिवरेज मिल जाती है, ओके, पहला डिफरेंस है लिवरेज का। दूसरा डिफरेंस है कि ये जो बिग ट्रेड प्लस है ये प्योर इंट्राडे है, इसको आप कैरी फॉरवर्ड नहीं कर सकते हैं। कैरी अगर करना भी है तो आपको उतनी मार्जिन देनी पड़ेगी तो ही आप कैरी फॉरवर्ड कर पाओगे, अदरवाइज नहीं कर पाओगे, याद रखो। तो ये प्योर इंट्राडे का है, यानी कि अगर आपने ऑर्डर लगा दिया, ओके, और तीन बज के तीस मिनट के पहले आपका टारगेट भी हिट नहीं हुआ और आपका स्टॉप लॉस भी हिट नहीं हुआ, तो भी ये आपकी पोजीशन स्क्वायर ऑफ हो जाएगी तीन बज के पंद्रह मिनट के बाद, ये बात याद रखिए, तो भी आपकी ये पोजीशन स्क्वायर ऑफ हो जाएगी। लेकिन जो आप नॉर्मल बाई कर रहे हो तो उसमें आपका स्टॉप लॉस और टारगेट अगर नहीं आया तो इस केस में आपकी पोजीशन स्क्वायर ऑफ नहीं होगी, वो बल्कि कैरी फॉरवर्ड कर दी जाएगी, यानी अगले दिन के लिए वो डिलीवरी में चली जाएगी। तो ये दो डिफरेंस है, आप इसको याद रखो, ओके। और यही अभी फ़िलहाल आप इसको याद रखो। अगर कोई कन्फ्यूजन हो तो आप मुझे कॉल करिएगा, मैंने अपना नंबर दे रखा है, सपोर्ट करने के लिए मैं तैयार रहता हूँ। सो अभी के लिए इतना ही, thank you and wishing you all the best. अगर अच्छा लगा हो तो जरूर वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। Thank you and wishing you all the best.